हेलो दोस्तों, vblogseducation में आपका स्वागत है। MCQ Practice Set में आगे बढ़ते हुए आज हम सातवां Practice Set सॉल्व करेंगे। तो जिन्होंने अभी तक पिछले छः Practice Set नहीं देखे हैं वो मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो आज हम स्टार्ट करेंगे Classification और Cataloguing से रिलेटेड MCQs। तो जिन्होंने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आप मुझे टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लीजिए, जहाँ पे आपको वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाएगी और साथ में इस वीडियो की पीडीएफ भी मिल जाएगी और साथ ही साथ आपको library science से रिलेटेड नोट्स भी प्रोवाइड किए जाएंगे वहाँ पे। तो आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, how many phase relation are having in C C seven. तो यहाँ पे सी सी मतलब है कोलन Classification और सेवन मतलब है सातवां एडिशन उसका। तो यहाँ पे पूछा गया कि सी सी के सातवें एडिशन में कितने फेज रिलेशन थे। तो यहाँ पे देखिए कितने फेज रिलेशन है इसमें, तो यहाँ पे इसका आंसर होगा सिक्स, यानी छः फेज रिलेशन है इसमें। तो फेज रिलेशन आपको पता ही होगा, general bias, comparison, influence, difference and tools. तो आपको ये याद रखना है कि छः फेज रिलेशन है सीसी के सातवें एडिशन में। आगे बढ़ते हैं। In colon Classification parenthesis sign, जो पैरेंथेसिस का साइन है या छोटा ब्रैकेट देख रहे हैं, ये किस लिए यूज होता है, यूज टू इंडिकेट। तो यहाँ पे पूछा गया है कि ये जो पैरेंथेसिस का साइन है वो किस लिए इंडिकेट या यूज होता है, क्या इंडिकेट करता है। तो ये इंडिकेट करता है सब्जेक्ट डिवाइस को। जब हम सब्जेक्ट डिवाइस का यूज करते हैं कोलन Classification में तो हम पैरेंथेसिस साइन का यूज करते हैं। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन है Classification Research Group CRG was formed in year, यानी Classification Research Group कब बना था। तो ये कब बना था, ये बना था 1952 में, ठीक है। कहाँ बना था ये आप याद रखिए, लंदन में बना था, यानी या इंग्लैंड भी आप ऑप्शन में हो सकता है, लंदन भी हो सकता है, तो दोनों ऑप्शन आप देख लीजिएगा। तो लंदन था तो यहाँ पे करेक्ट कर लीजिएगा उसे। तो अगला क्वेश्चन है library Classification fundamentals and procedure, ये बुक है, ये 1944 में किसने लिखी थी। तो यहाँ पे देखिए ईयर भी बता दिया गया है, बुक का नेम भी है, यहाँ पे इसके ऑथर कौन है, इसके ऑथर हैं डॉक्टर एस आर रंगनाथन। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है Henri La Fontaine and Paul Otlet work for development of. तो यहाँ पे पूछा गया है कि हेनरी ला फॉन्टेन और पॉल ऑटलेट ने किसका डेवलपमेंट किया था, यानी क्या वर्क किया था। तो यहाँ पे इसका आंसर होगा यूडीसी, यानी यूनिवर्सल डेसिमल Classification, इसको बनाया था इन्होंने। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है canons for characteristics are part of. तो यहाँ पूछा गया है कैनन्स ऑफ कैरेक्टरिस्टिक किसका पार्ट है, तो ये है आइडिया प्लेन का।
अगले क्वेश्चन चलते हैं हम लोग। What kind of notation used in UDC. तो यहाँ पूछा गया कि यूडीसी में कौन कौन से नोटेशन यूज होते हैं, मतलब किस टाइप के नोटेशन यूज होते हैं। तो यहाँ पे यूडीसी में मिक्स्ड नोटेशन यूज होता है। तो मैं आपको पहले भी नोटेशन के बारे में बता चुका हूँ, आप मेरी पिछली वीडियो में देख लीजिएगा, नोटेशन के बारे में क्लियर हो जाएगा आपको। और सीसी में मिक्स्ड नोटेशन होते हैं, यूडीसी में मिक्स होता है, पर डीडीसी जो है उसमें प्योर नोटेशन होता है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है डीडीसी इज एन. तो डीडीसी किस तरह का क्लासिफिकेशन स्कीम है? तो ये है एनोमरेटिव क्लासिफिकेशन स्कीम है, ठीक है, इसको ध्यान में रखिएगा। अगला क्वेश्चन है in UDC the common isolates are called. तो आप पूछा गया कि यूडीसी में कॉमन आइसोलेट को क्या कहते हैं या कॉमन आइसोलेट किस नाम से यूडीसी में जाने जाते हैं। तो इसका आंसर होगा ऑक्सिलरी सब डिवीज़न। तो यहाँ पे ऑक्सिलरी सब डिवीज़न सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है if library is going to change the exist classification scheme and cataloguing system known as, तो ये एक प्रोसेस क्या होती है। तो यहाँ पे इसका एक और तरीके से क्वेश्चन बन सकता है कि यहाँ पे पूछा जाए कि रिक्लासिफिकेशन या रीकैटलॉगिंग यूज की जाती है तो उसे क्या कहा जाता है। तो यह है लॉ ऑफ ऑस्मोसिस। तो लॉ ऑफ ऑस्मोसिस कहते हैं कि अगर कोई भी लाइब्रेरी अपना जो क्लासिफिकेशन स्कीम यूज कर रही है, cataloguing स्कीम यूज कर रही है, उसको चेंज करना चाहती है तो वो लॉ ऑफ ऑस्मोसिस के अंडर में आता है। अगला क्वेश्चन है F R we are means. तो यहाँ पे एफ आर वी आर का फुल फॉर्म पूछा है। एफ आर वी आर का फुल फॉर्म है functional requirement for bibliographic records, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है सी सी एफ स्टैंड्स फॉर। तो सी सी एफ स्टैंड्स फॉर में वो इसका फुल फॉर्म पूछा गया है। तो इसका फुल फॉर्म है common communication format. Work of unknown authorship is called, ये नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, work of unknown authorship is called. तो ये cataloguing का क्वेश्चन है कि cataloguing में जो वर्क होता है, जो ऑथरशिप है वो आपको नहीं पता है या उसमें ऑथरशिप नहीं है, तो उसको क्या कहा जाएगा, उसको कहा जाएगा एनोनिमस वर्क, क्योंकि हमें उसके बारे में नहीं पता है कि कौन ऑथर है। आगे बढ़ते हैं हम, F R we are developed by, तो यहाँ पे एफ आर वी आर का पिछला क्वेश्चन था, उसका फुल फॉर्म था। तो यहाँ पे पूछा गया कि एफ आर वी आर को डेवलप किसने किया था, तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा इफ्ला ने, international federation for library association, ठीक है, इसने इसको डेवलप किया था। आगे बढ़ते हैं, the word catalogue has been derived from. तो यहाँ पूछा गया कैटलॉग जो वर्ड है वो किस भाषा से लिया गया है, किस भाषा से बना है, तो ये है ग्रीक भाषा, ठीक है, ये ग्रीक लैंग्वेज है, उससे कैटलॉग जो वर्ड है वो डेराइव किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, L C H S originated at the Library of Congress in the year. जो एल सी एच एच है यानी library of Congress subject heading, वो कब इस्टेब्लिश या कब बनाई गई थी? तो यहाँ पे देखिए ये बनाई गई थी 1898 यानी अट्ठारह सौ अट्ठानवे में। अठारह सौ सत्तानवे भी कहीं कहीं दिया है, तो अठारह सौ अट्ठानवे और सत्तानवे दोनों हो सकते हैं, तो दोनों एक साथ कभी नहीं दिए जाएंगे आपको ऑप्शन में, या तो अट्ठानवे दिया होगा या सत्तानवे दिया होगा। तो वैसे अट्ठानवे ज़्यादा सही है, तो इसको आप लेके चलिएगा। आगे बढ़ते हैं। The canon of recall value was devised by, तो यहाँ पूछा गया कैनन ऑफ रिकॉल वैल्यू है किसने डिवाइस की थी, तो ये है डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने। अगला question, which punctuation mark is used before the place of publication in A C R two. जो ए सी आर टू में हम पंक्चुएशन मार्क कौन सा यूज करते हैं, प्लेस ऑफ पब्लिकेशन जब हम लिखते हैं तो उससे पहले हम कौन सा पंक्चुएशन मार्क यूज करते हैं, तो यहाँ पे हम यूज करते हैं फुल स्टॉप एंड डैश। अगर इसके बारे में ज़्यादा जानकारी लेनी है तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं मेरी वीडियो cataloguing की, उसमें आपको क्लियर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। अगला question, Sears list of subject heading was compiled by. ये जो Sears list of subject heading थी एस एल एस एच, ये किसने कंपाइल की थी? तो यहाँ पे नेम से ही आपको पता चल रहा होगा लास्ट में इसका ऑप्शन ये देखिए मिनी एल सियर्स, ठीक, 1923 में इन्होंने कंपाइल किया था सब्जेक्ट हेडिंग जो सियर्स लिस्ट थी इसको। आगे बढ़ते हैं। The catalogue which represent the collection of a number of libraries that catalogue termed as. तो यहाँ पूछा गया है कि ऐसा कैटलॉग जो एक कलेक्शन को रिप्रेजेंट करता है किसी लाइब्रेरी के, तो वो कैटलॉग किस टर्म को, मतलब उस कैटलॉग को क्या कहते हैं, तो इस कैटलॉग को कहते हैं यूनियन कैटलॉग। इसको ध्यान से पढ़िएगा, ये काफ़ी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यहाँ पे ये यूनियन कैटलॉग आंसर होगा इसका। तो आज की वीडियो यहीं पे समाप्त होती है। तो आप मुझे टेलीग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, आप मुझे ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हैं, और आपको इस वीडियो की अगर पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you.